हमारी जो 11 एसर वो फुली बरबाद है या फिर हाउ टू मैनेज 11 विद 12 आपने तो 12 स्टार्ट कर दी हम इसको 11 के साथ कैसे मैनेज करें तो फटा फट देखें कर ध्यान से हाउ टू मैनेज या फिर इंप्रूफ क्लास 11 विद 12 विद 12 आपकी चल रही है और अभी स्टार्टिंग वाला पॉर्शन है तो हमारे पास लोड थोड़ा कम है डिलेटिवली आगे चलके अराउंड मेरे गाल से दाई या तीन महिने बाद में आपकी क्लास भी सिक्स डे जे हो जाएंगी ठीक है मतलब रोज क्लास हुआ करेंगी बट तो बहुत सारे बच्चों को यह कॉंस्टेंट सवाल आ रहा था कि सर हम कैसे इसको मैनेज करें आप एक बार थोड़ा बताइए तो स्टार्ट करने से पहले भाहिया यह ध्यान रखिएगा इस बात को कभी मत भू किसा इस अबढ़ द्रैशुट्स कंप्रet। ग्याइब लिटल सानी और सब्सक्राइब किए गउन्यारे नेजिस कंप्लिट how Durya should you एपीपी सॉल कर लेता हूं बट मॉड्यूल तक नहीं पहुंचता हूं तो रुख जाई आगे इस तरफ जाने की जुरत नहीं है सर मैं सारी चीजे कर लेता हूं बट बस कही लोग तो है वह लेक्चर देखने को भी सफीशेंट बानते हैं कि बस लेक्चर देख लिए मतलब क काम कतब नहीं जी इस से काम नहीं चलेगा आपको अपनी कलंग घिसनी पड़ेगी जितनी जैदा कलंग आती है सिंगल डिजट में भी आती है डबल डिजट में भी आती है तो भाया फर्स्ट प्राइटी क्या है हमारी क्लास 12 अब कुछ बच्चे जो है ऑविसली सबकी अलग है तो कुछ बच्चे यह बोल रहे हैं कि सर हम हमारे पास टाइम बच रहा है आज कल तो ध्यान सुनना अब इसके बात में दो विर्ड़ी बचिम एक वह जो बोले की 11 फुल बर बाद हमें कुछ नहीं आता ना हमने दो इसमें कि मेरे पिष़्ली साल पड़ा था कहीं से भी यहां से अर्जुना से या कहीं और से बट अपता हमने पूरी मकारी की हमने एकदम बोलते ना बोलते ने पेट भर के अमने कब कारी कि हमें विए कुछ नहीं आता या फिर जो लोग लेगरी में लाए करते हैं जो बोलेंगे 11 फुल बरबाद उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आपके पास क्लास 11 के अरजुनास के लेक्चर का एक्सेस है जाए वो लेक्चर देखिए और कब देखने हैं वह आपको लेक्चर जब आपके पास फ्री टाइम हो देट सब्सक्राइब के लावा भी आपके पास कोई छुट्टी आती है जैसे अभी एद की चुट्टी आने वाली है खुश ख़बरी खुश ख़बरी खुश ख़बरी अना अब जो प्रॉपर समझ में सबसे इंपोर्टेंट है आपकी डेडिकेशन सबसे पहली चीज़ आपको ज शॉट से पूरा समझ में आता है यूट्यूब पे जो अपने लेक्चर अप्लोडिड है अगर आपको वन शॉट से लगता है कि येस आपने टॉपिक ग्रैब कर लिया है तो वन शॉट के लेक्चर देख लो चाहिए बट इभी वाट डिटेलिंग डिटेलिंग चाते हो त क्योंकि दुबारा लेक्चर तो चलो फिर भी देखा जाएगा दुबारा नोट्स मनाने का टाइम आपको कभी नहीं मिलेगा अपने हाथ से लिखे हुए नोट्स ही हमें हमारी बंजिल तक पहुंचाते हैं दूसरों की गल्पेंड और दूसरों के नोट्स सरफ और सरफ द सेथेड़े संड़ेगो उसके साथ साथ आपको डीपी चलास गौसी कौस्टिसश करने हैं तो आपको बैंटी mauvais पर चांप करना है हम पर रिवाइस है हमारी चीज़े थोड़ी थोड़ी धुंदली हुई है ऐसा नहीं है कि हमें पड़ी नहीं है तो कुछ नहीं अलमीरा से कॉपी निकालो 11 वाली धूल जड़काओ और पढ़ना स्टार्ट करतो गो थू नोट्स यहां पर मैंने लिखा लेक्चर यहां लिखा है नोट्स एक्सराइज बन ऑफ मॉड्यूल आप यह सौल करनी स्टार्ट कर दो इस इस अभी रॉनिंग क्लास में हमारी डीपी नोट्स और मॉड्यूल कंप्लीट चल रहा है क्या हम अब इस तरफ शिप्ट हो सकते हैं तब अगर आपके एक भी टिक मतलब तोटल नौ टिक होगे ना फिजिक्स में तीन केमिस्ट्री में तीन में तीन नौ में से अगर आप आठ टिक पे भी हो तो भी मत जाना आएगा फॉर्स्ट प्रायाइटी यही है बोर्ट है इस साल और 12 का वेटेज 11 वाले वेटेज से ज्यादा होता है मैं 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 में बात करूँ तो 12 की मैंस के कोश् में भी है समझ पारे हो ठीक है यूट्यूब पे I am saying that is obviously manzil कहीं और देखोंगे समझ में भी नियाएगा वो आप जानते ही है